तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे क्या पूछा गया है। The bulb does not glow in the setup. इस सेटअप में यहाँ पे क्या हो रहा है, बल्ब बिल्कुल नहीं जल रहा है। लिस्ट द पॉसिबल रीजन, यहाँ पे कौन कौन से रीजन हो सकते हैं, एक्सप्लेन योर आंसर। तो हमें यहाँ पे उसको एक्सप्लेन भी करना है। There could be several possible reason for not glowing of the bulb. इसमें यहाँ पे एक से ज़्यादा रीजन हो सकते हैं, उन रीजन को यहाँ पे जानते हैं। पहला रीजन है यहाँ पे the bulb may be fused before connecting to the circuit. इसका मतलब यहाँ पे बल्ब है वो यहाँ पे क्या हो सकता है, फ्यूज भी हो सकता है। फ्यूज होने की वजह से यहाँ पे क्या होगा, बल्ब नहीं जलेगा। तो पहली कंडीशन यहाँ पे ये हो गई। सेकंड देख लेते हैं, even after replacing the bulb if it does not glow then the connection have may have some loose point. अगर यहाँ पे बल्ब को हमने चेंज भी कर लिया फिर भी ग्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब यहाँ पे जो वायर है इसमें यहाँ पे क्या होगा, हल्का सा कहीं कट what लगा होगा, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होगा, नहीं जलेगा। थर्ड पॉइंट देख लेते हैं, हमने यहाँ पे क्या करा, बल्ब भी सही कर लिया और वायर भी सही कर लिया। Even after repairing the connections if the bulb does not glow that means the solution is not conducting solution. अगर हमने यहाँ पे वायर भी रिपेयर कर ली, हमने यहाँ पे बल्ब भी बदल लिया, फिर भी नहीं चल रहा है, इसका मतलब जो यहाँ पे हमने सॉल्यूशन है, जो यहाँ पे सॉल्यूशन है वो यहाँ पे क्या होगा, कंडक्टिंग नहीं होगा। मतलब यहाँ पे एक तरह से बोल सकते हैं वो यहाँ पे क्या होगा, डिस्टिल वाटर होगा। इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, ये डिस्टिल वाटर होगा, क्योंकि डिस्टिल वाटर में, डिस्टिल वाटर में क्या होता है, आयंस प्रेजेंट नहीं होते। आयंस ना प्रेजेंट होने के कारण वो इलेक्ट्रिसिटी को, जो लिक्विड है वो कंडक्ट नहीं कर पाता इलेक्ट्रिसिटी को। तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, बल्ब ग्लो नहीं करेगा इसी कारणवश। तो होप आपको यहाँ पे तीनों पॉइंट समझ में आ गए होंगे। अब हम यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।